यस बेटा good morning students let's continue our chapter कल हमने यहाँ छोड़ा था ना? लेट्स कंप्लीट इट कल क्या पढ़ी थी हमने स्टोरी डॉग डॉग को क्या लग रहा था? कि मुझे अपना मालिक चाहिए, है ना? मुझे अपना मालिक चाहिए। तो उसने क्या किया? ढूंढा अपना मालिक। उसको सबसे पहले कौन मिला? वॉल्फ। है ना? उसने अपने वॉल्फ को मालिक बनाया, अपना स... बनाया मास्टर और खुद उसकी सर्विसेज़ अटेन कर ली। लेकिन जब वॉल्फ डर गया बियर को देखकर तो उसने क्या किया? बियर को अपना मालिक बनाने का डिसाइड किया। अब देखो the bear agreed to this readily bear तैयार हो गया। एंड सेड और बोला let us go and find a herd of cows चलो, चलते हैं और एक गायों की झुंड का हर्ड क्या होता है बेटा? Word use for a group of cows बहुत सारी काउ हो, उनके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है हर्ड उनको ढूंढ के आते हैं, चलो। I will kill a cow मैं एक गाय को मारूँगा and then we can both eat our fill fill हमारा स्टमक फिर हम अपनी भूख मतलब जो मेरा, हमारा पेट खाली हो गया है, उसको हम भर लेंगे। Now six para they walked on and soon saw a herd of cows वो आगे बढ़े और उन्होंने एक गाय का झुंड देखा। But just as they were about to come up to it लेकिन जैसे ही वो उसके पास पहुँचने लगे गाय के झुंड के पास they were stopped by a terrible noise एक बहुत बुरी तरह से शोर ने, एक अजीब सी आवाज़ ने उनको रोक दिया। The cows were mooing ये बेटा साउंड ऑफ़ काउ है। It is sound of cow जब पेन से या एकदम डर से चिल्ला रही हो गाय। Loudly and running in a panic panic होता है फियर डर। डर से वो सभी डायरेक्शंस में भाग रही, देखो दिख रही है ना पिक्चर में कि काउ इधर उधर भाग रही है डर से। The bear looked out from behind the tree bear ये सब एक पेड़ के पीछे से देख रहा था। And then he too ran hastily hastily होता है quickly deeper into the forest और वो भी कहाँ भाग गया? जंगल में भाग गया एकदम तेज़ी से। क्या हुआ भाई अब उसके साथ? Let's see Now why did I have to come here मैं यहाँ क्यों आया हूँ अगर आप भाग रहे हो यहाँ से तो? Said he to dog dog से उसने बोला बियर ने कि यहाँ क्यों आ गया मैं? अरे तुम्हारे साथ गलती कर दी आके मैंने तो। It is the lion lion है who rules the forest in these parts जंगल के इस हिस्से में तो कौन राज करता है? शेर। The lion who is he अब डॉग तो एक इनोसेंट एनिमल है ना, वो तो अपना मालिक ढूंढ रहा है। तो पूछता है अच्छा जंग, राजा, शेर, वो कौन है? डोंट you know तुम्हें नहीं पता? He is the strongest beast on earth वो सबसे बड़ा बीस्ट होता है बेटा एनिमल एनिमल है अर्थ पर। Well then I will say goodbye to you फिर डॉग बोला, फिर मैं आपके साथ क्यों? मैं तो आपको गुड बाय कहूँगा bear I want a master मुझे तो वैसे भी ऐसा ही मालिक चाहिए। Who is stronger than anyone on earth एक ऐसा मालिक जो अर्थ पर सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। Eighth para and off the dog went to ask the lion to be his master और डॉग अब कहाँ चला गया? लायन के पास कि आप मेरे मास्टर बनोगे? The lion agreed to it lion तैयार हो गया। And the dog stayed with him dog उसके पास रहता एंड सर्व्ड हिम और उसकी सेवा करता फॉर अ लॉन्ग टाइम बहुत लंबे समय तक सेवा की उसकी। लॉन्ग लॉन्ग टाइम ठीक है? It was a good life एक अच्छी ज़िंदगी बिता रहा था, जैसा उसको लगता था कि एक ऐसा मालिक हो जो मेरे खाने का इंतज़ाम करेगा, मेरी रक्षा करेगा दूसरों से। वैसी ज़िंदगी उसको मिल गई थी। And he had nothing to complain of मतलब कोई शिकायत नहीं थी अब उसको। जो उसको चाहिए था वैसा मालिक उसको मिल गया था। For there was no stronger beast in the forest जंगल में उससे ज़्यादा ताकतवर तो कोई जानवर था ही नहीं। किससे? शेर से। Than the lion and no one dared और किसी की हिम्मत नहीं थी टच द डॉग कि वो डॉग को टच भी कर सकता। कहते हैं ना, हाथ लगा के दिखा, लगा हाथ, बुला के ले आऊँगा अपने मालिक को, है ना? और ऑफेंड हिम एनी वे और या फिर उसको ऑफेंड होता है मना कर पाना। हम्म? कि उसको डॉग को नाराज़ कर पाता, क्योंकि डॉग किसका सर्वेंट था? लायन का। Ninth para but one day the two of them were walking side by side along a path एक दिन क्या हुआ? वो दोनों एक रास्ते पर चल रहे थे। That ran amid bare cliffs क्या आ गए? ऊपर से चट्टानों के, जैसे बेटा पहाड़ों के ऊपर बर्फ़ जम जाती है और जब थोड़ा मौसम गर्म होता है तो वो वहाँ से बहकर आ जाती है। तो ये टूट गई पहाड़ों से और वहाँ से उनके पास एकदम अचानक आ गई। When all of a sudden the lion stopped तो लायन रुक गया। He have a great roar वो ज़ोर से आ दहाड़ा। And struck the ground angrily और उसने गुस्से में मैदान पे ऐसे करके पैर मारा। विद his paw अपने पंजे से। With such a force that a hole formed there और वहाँ पर क्या बन गया? Hole then he began to back away very quietly और फिर वो धीरे से वापस हो गया। क्योंकि जब उसको ये लगा कि ये जो क्लिफ है, ये कहाँ से आई भाई? कैसे आई? अब देखो क्या हुआ। What is it master क्या हुआ मालिक? कुछ गलत हुआ क्या कि आप वापस जा रहे हो? ये क्लिफ हमारे ऊपर गिरी है आके, एकदम अचानक से आ गई। तो आप इससे क्यों डर गए? क्योंकि वो क्या है? वो है तो चट्टान का ही टुकड़ा ना। आस्क्ड द डॉग डॉग ने पूछा हैरान होकर। I smell a man मेरे को एक मनुष्य की फ्रेग्रेंस आ रही है। कमिंग दिस वे इस तरफ़ आ रहा है वो। द लायन सेड लायन ने कहा। We would better run हमारे लिए ठीक रहेगा, हम भाग लें। फॉर it और we will be in trouble otherwise हम मुसीबत में ट्रबल होता है बेटा, मुसीबत में फंस जाएँगे। Oh well then I will say goodbye to you lion तो फिर मैं आपको भी गुड बाय कहता हूँ लायन क्योंकि मेरे को तो सबसे ज़्यादा स्ट्रांग जो है पूरे अर्थ पे, उसका मास्टर बनाना है ना अपना। I want a master who is stronger than anyone on earth जो इससे ज़्यादा स्ट्रांग कोई है ही नहीं अर्थ पे। सबसे ज़्यादा स्ट्रांग इंसान को या सबसे स्ट्रांग जीव को मुझे अपना मालिक बनाना है। And last but not the least para and off the dog went to join the man और फिर डॉग ने लायन को भी छोड़ दिया और कहाँ चला गया? मैन के पास। And then he stayed with him और फिर वो उसके साथ ही रहा एंड सर्व्ड हिम फेथफुली और वफादारी से अपने मालिक मनुष्य की सेवा करता रहा। This happened long long ago ये और लंबा और लंबा और लंबा चलता रहा। But to this day the dog is man's most loyal servant अब ऐसा वक्त आ चुका है कि डॉग आदमी का सबसे ज़्यादा लॉयल होता है, वफादार फेथफुल नौकर है and knows no other master और वो अपने बाकी और सभी मालिकों को भूल चुका है। तो देखो हमें कौन कौन से, कौन कौन मिले उसके मालिक? वॉल्फ सबसे पहला है ना? फिर बियर, फिर लायन, फिर मैन, है ना? इसको पढ़ेंगे तो हमारी स्टोरी समराइज हो जाएगी। डॉग के मास्टर कौन कौन बने? ये सब बने। Hope story is clear among all of you. Story सबको क्लियर होगी। अब एक बार आप सभी इनके क्वेश्चन आंसर्स को रीड करेंगे घर पे और सोचेंगे कि इनके क्या क्या आंसर हो सकते हैं। Tomorrow we will write down the answers after discussion with you. आपसे डिस्कस करके लिखेंगे हम question answers. Okay, all of you have to answer me. Okay बच्चा, take care and bye bye.